जय शनिदेव मित्रों, मैं Sachin Sharma आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं और शनिदेव से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी लोगों को अपना आशीर्वाद प्रदान करें और आप सभी लोगों की मनोकामना पूर्ण करें। मैं अपने सभी सब्सक्राइबर्स का धन्यवाद करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोगों का सपोर्ट मुझे ऐसे ही मिलता रहेगा। मैं नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी लोगों को देता हूं और परमात्मा से प्रार्थना करता हूं कि नव वर्ष आप सभी लोगों के लिए मंगलमय रहे और नव वर्ष में आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण हों। हम इस वीडियो में सिर्फ Meen lagna के जातकों के लिए जनवरी 2024 कैसा रहेगा सिर्फ उस पर चर्चा करेंगे। जनवरी के महीने में सूर्य, बुध और शुक्र का बहुत ही महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन रहेगा और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इस महत्वपूर्ण राशि परिवर्तनों का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। तो यदि आपकी कुंडली के प्रथम भाव में 12 नंबर लिखा है और उसके साथ उसी भाव में एल ए लिखा है जैसे कि आप देख रहे हैं, और यदि आप अपनी कुंडली हिंदी में देख रहे हैं तो वहाँ प्रथम भाव में एल ए के स्थान पर हिंदी में ल लिखा होगा। तो यह मासिक राशिफल जनवरी 2024 आपके लिए है। बाकी सभी लग्न के लिए आप मेरे दूसरे वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सर्वप्रथम चर्चा करते हैं आपके कैरियर संबंधित वर्ष का पहला महीना अर्थात जनवरी का महीना क्या लेकर आया है। सर्वप्रथम चर्चा करते हैं आपके व्यवसाय और कैरियर संबंधित। देखिए, 1 से 7 जनवरी तक का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं। इस समय में सूर्य और मंगल कुंडली के दशम भाव में है, शनि आपकी कुंडली के 12वें भाव में है, राहु कुंडली के लग्न भाव में है, केतु सप्तम भाव में, गुरु दूसरे भाव में, शुक्र और बुध की युति कुंडली के नवम भाव में है। वर्तमान समय में मंगल और सूर्य कुंडली के दशम भाव में है। मंगल जो कुंडली के भाग्य भाव के स्वामी हैं, इस समय अस्त अवस्था में सूर्य के साथ हैं, जिसके कारण अपने शुभ फल देने में थोड़े असमर्थ हो सकते हैं। सूर्य जो आपकी कुंडली के छठे भाव के स्वामी हैं, आपके कर्म स्थान पर होने के कारण आपके कार्य को लेकर मानसिक तनाव बढ़ा सकते हैं। इस समय आपका वर्कलोड बहुत अधिक बढ़ सकता है, जिसके कारण मानसिक समस्या भी बढ़ सकती है। इस समय आपके ऑफिस में किसी बात को लेकर तनाव बहुत अधिक बढ़ सकता है। इस समय आपके सीनियर्स के साथ किसी प्रकार की बहस हो सकती है, जिसके कारण आपकी छवि धूमिल हो सकती है। ये वो समय रहेगा जब सूर्य और मंगल की युति आपको क्रोध में आकर किसी प्रकार के गलत निर्णय को लेने के लिए बाध्य कर सकती है। इस समय आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा, जिससे आप क्रोध में आकर कोई गलत निर्णय अपने कार्य संबंधित, अपने कैरियर संबंधित ना लें। गुरु का वर्तमान गोचर आपकी कुंडली के दूसरे भाव में है, जहां से गुरु की दृष्टि कुंडली के छठे भाव, अष्टम भाव और दशम भाव पर होगी। गुरु की दृष्टि कुंडली के दशम भाव पर होने के कारण ये आपकी नौकरी संबंधित कुछ लाभ दे सकता है। यदि आप नौकरी बदलने का प्रयास कर रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, नौकरी ढूंढ रहे हैं, तो उसमें सफलता मिलने की संभावना बहुत प्रबल है। आपके बिजनेस संबंधित सकारात्मक फल ये देगा। आपके कैरियर संबंधित कुछ शुभ अवसर मिलने की संभावना रहेगी।
इस समय आपके फैमिली बिजनेस में एक स्थिरता आती दिखाई देगी। जो जातक किसी प्रकार के रिसर्च में है, ऐसे जातकों को अत्यंत शुभ फल मिल सकते हैं। इसका आपकी फैमिली लाइफ पर और आपके वित्त पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इस पर हम अपने आगे के सेक्शन में चर्चा करेंगे। शनि का वर्तमान गोचर कुंडली के बारहवें भाव में अपनी मूल त्रिकोण राशि में अर्थात कुंभ राशि में बना हुआ है, जहां से शनिदेव की दृष्टि कुंडली के दूसरे भाव पर, छठे भाव पर और नवम भाव पर होगी, अर्थात भाग्य भाव पर होगी, जैसा आप इन एरो की मदद से देख पा रहे हैं। जो लोग 45 वर्ष की आयु से अधिक हैं, इस प्रकार के जातकों को शनि का ये गोचर अधिक धार्मिक भी बना सकता है। आपके खर्चे व्यर्थ के कारण भी हो सकते हैं। आपसे ये बहुत अधिक मेहनत भी करवा सकता है। जो जातक विदेश में सेटल होना चाहते हैं, विदेश में किसी प्रकार का अवसर ढूंढ रहे हैं, यदि आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट के कार्य में हैं तो इस प्रकार के कार्यों में आपको किसी प्रकार का अकस्मात लाभ भी ये दे सकता है। शनि का ये गोचर आपकी जिज्ञासा जीवन के अनसुलझे पहलुओं की तरफ आकर्षित कर सकता है। आपका ध्यान रिसर्च अर्थात शोध में बढ़ सकता है। आपका ध्यान एस्ट्रोलॉजी में भी बढ़ सकता है। बारहवें भाव का शनि आपको आपकी फैमिली से दूर लेकर जा सकता है। आपकी नौकरी में ट्रांसफ़र हो सकती है। आपके बिजनेस में आपको घर से दूर जाना पड़ सकता है, जिसके कारण मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है। इसका आपके स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर हम अपने आगे के सेक्शन में चर्चा करेंगे। राहु का वर्तमान गोचर आपकी कुंडली के लग्न भाव में है, जहां से राहु की दृष्टि कुंडली के पंचम, सप्तम और नवम भाव पर होगी, जैसा आप इन एरो की मदद से देख पा रहे हैं। राहु का लग्न भाव में होना ये मस्तिष्क में किसी प्रकार की अस्थिरता बढ़ा सकता है। इस समय आपका ध्यान भिन्न भिन्न दिशाओं में आकर्षित कर सकता है। पैसा कमाने के कुछ शॉर्टकट तरीकों की तरफ भी आपका ध्यान ये लेकर जा सकता है, जिसके कारण आपकी ऊर्जा बंट सकती है और आपको आपकी मेहनत अनुसार जो लाभ मिलना चाहिए उसमें कमी आ सकती है, उसमें धीमापन आ सकता है। इस समय आप जल्दबाजी में किसी भी प्रकार का निर्णय अपने कैरियर संबंधित ना लें, अन्यथा हानि हो सकती है। इसका आपके पार्टनरशिप बिजनेस पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, जिसके कारण आपके पार्टनर्स के साथ संबंधों में तनाव उत्पन्न हो सकता है। राहु की दृष्टि कुंडली के नवम भाव पर होने के कारण यह आपके भाग्य संबंधित कार्यों में विघ्न डाल सकता है, रुकावटें उत्पन्न कर सकता है। आपको क्या उपाय करने हैं, मैंने उपाय सेक्शन में बताए हैं, आप वो अवश्य करें, आपको लाभ मिलेगा। इस समय में राहु की दृष्टि कुंडली के पंचम भाव पर होने के कारण ये आपकी बुद्धि भ्रमित कर सकता है, जिसके कारण आपके निर्णय लेने की क्षमता पर प्रभाव डाल सकता है। इस समय आप मेडिटेशन अवश्य करें। 7 से 14 जनवरी तक का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी, जैसा आप देख रहे हैं। इस समय बुध का गोचर कुंडली के दशम भाव में होगा, जिसके कारण तीन ग्रहों की युति कुंडली के कर्म भाव में बनेगी, जिसके कारण तीन अग्नि तत्व वाले ग्रह आपकी कुंडली के कर्म स्थान में हैं, जिसके कारण आप अपने कैरियर को थोड़ा नकारात्मक रूप से ले सकते हैं, अर्थात आप में किसी प्रकार की नकारात्मक बातें घर कर सकती हैं अथवा आप दूसरों की बातों में आकर किसी प्रकार का कोई गलत निर्णय अपने कार्य के प्रति ले सकते हैं, जिसके कारण मानसिक तनाव बढ़ सकता है। 14 से 18 जनवरी तक का समय आपकी कुंडली को जिस प्रकार दिखेगी, जैसा आप देख रहे हैं, इस समय सूर्य का गोचर कुंडली के 11वें भाव में अर्थात लाभ भाव में होगा, जिसके कारण आपकी मेहनत अनुसार जो लाभ आपको मिलना चाहिए उसमें कमी आ सकती है, उसमें विलंब हो सकता है। जो जातक सरकारी नौकरी में है उन्हें इस समय अपनी प्रमोशन को लेकर थोड़ी चिंता बढ़ सकती है। आपकी प्रमोशन को लेकर विलंब हो सकता है। यदि आप अपने मित्रों के साथ किसी प्रकार का कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें तनाव भी बढ़ सकता है। सूर्य के इस गोचर के कारण आपको मंगल द्वारा कुछ शुभ फल मिल सकते हैं। इस समय ऐसे जातकों को कुछ सकारात्मक फल मिल सकते हैं जिन्हें अपने कार्य में भागा दौड़ी अधिक करनी पड़ती है। जो जातक किसी प्रकार के खेलकूद के कार्य से जुड़े हैं, आर्म्ड फोर्सेज में यदि आप हैं तो इस प्रकार के जातकों को शुभ फल मिलने की संभावना प्रबल रहेगी। इस समय जो आपके कार्यस्थान पर तनाव बना हुआ था वो भी धीरे-धीरे दूर होता दिखाई देगा। 18 से 31 जनवरी तक का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी, जैसा आप देख रहे हैं। इस समय शुक्र का गोचर कुंडली के नवम भाव से कुंडली के दशम भाव में होगा, जिसके कारण ये समय आपके कामकाज में तनाव थोड़ा बढ़ा सकता है। शुक्र जो कुंडली में अष्टम भाव के स्वामी हैं, इस समय कुंडली के कर्म भाव में है, जिसके कारण ये समय आपके कैरियर संबंधित किसी प्रकार का कोई ऐसी समस्या बना सकता है जिसके कारण आपके कामकाज को लेकर मानसिक तनाव बढ़ सकता है और आपकी फैमिली लाइफ पर भी इसका प्रभाव होने की संभावना बनेगी, जिस पर हम अपने फैमिली रिलेटेड सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अब चर्चा करते हैं आपके स्वास्थ्य संबंधित वर्ष का पहला महीना क्या लेकर आया है। शनि का वर्तमान गोचर कुंडली के 12वें भाव में है, जिसके कारण ये आपको नसों से संबंधित, मस्तिष्क से संबंधित किसी प्रकार की समस्या को बढ़ा सकता है। यदि आपको सर में दर्द रहता है, माइग्रेन की समस्या है, डिप्रेशन जैसी समस्या है, तो इस समय आपको बहुत अधिक सतर्क रहना होगा। ये समय आपको अधिक परेशान कर सकता है। इस समय आपको क्या उपाय करने हैं, मैंने उपाय सेक्शन में बताए हैं, आप वो अवश्य करें, आपको लाभ मिलेगा। 7 से 9 जनवरी और 25 से 28 जनवरी का समय आपको पेट से संबंधित कोई परेशानी बढ़ सकती है। इस समय आप बाहर का भोजन अथवा अधिक मसालेदार भोजन का सेवन ना करें, उससे बचें। अब आगे बढ़ते हैं, चर्चा करते हैं आपके वित्त संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। जनवरी का महीना आपके वित्त संबंधित थोड़ा उतार चढ़ाव वाला समय रह सकता है। जनवरी का महीना आपके खर्चों को बढ़ा सकता है। ये कुछ ऐसे खर्चे हो सकते हैं जिसकी कल्पना आपने ना की हो। इसमें स्वास्थ्य संबंधित खर्चे अधिक हो सकते हैं और आपके वाहन संबंधित कोई ऐसा खर्चा जिसके कारण आपका बजट भी बिगड़ सकता है, तो थोड़ा सावधान रहें। 5 से 7 जनवरी को किसी प्रकार के व्यर्थ खर्चे से बचने का प्रयास करें। ये समय जब आपके अपने व्यय पर नज़र रखनी चाहिए ताकि आप अपने बजट को कंट्रोल में रख सकें। 11 से 14 जनवरी का समय किसी प्रकार का अकस्मात लाभ आपको दे सकता है। ये लाभ आपको अपने पिछले निवेशों से प्राप्त हो सकता है। इस दौरान आपको अपने व्यापारिक और आर्थिक मुद्दों पर ध्यान देना होगा और ये भी देखें कि कैसे आप अपने निवेश को बढ़ा सकते हैं। इस महीने में खर्चों पर कंट्रोल रखना महत्वपूर्ण है ताकि आपके फाइनेंशियल गोल्स पर असर ना हो। अब आगे बढ़ते हैं, चर्चा करते हैं आपके रोमांस और प्रेम संबंधित महीना कैसा रहेगा। राहु की दृष्टि कुंडली के पंचम और सप्तम भाव पर होने के कारण यह आपके व्यवहार में चंचलता ला सकता है। आप एक से अधिक पार्टनर्स की तरफ भी आकर्षित हो सकते हैं अथवा उनसे संबंध बना सकते हैं, जिसकी वजह से आपके प्रेम जीवन में मानसिक तनाव बढ़ सकता है। इस समय थोड़ा सावधान रहें और अपने मन पर काबू रखने का प्रयास करें। राहु की दृष्टि के कारण आपका व्यवहार थोड़ा अलग दिख सकता है और आप स्वाभाविक रूप से भी ज़्यादा प्रभावित हो सकते हैं। आप अपने विचारों को ध्यान से विचार करें और समझें कि क्या आपको सच में किसी के साथ संबंध बनाने की आवश्यकता है या नहीं। अगर आप एक जातक हैं जो सिंगल हैं, अर्थात यदि आप सिंगल हैं तो 3 से 5 जनवरी और 23 से 25 जनवरी को किसी प्रकार के रिश्ते में बन सकते हैं। ये समय आपके लिए अनुकूल है क्योंकि आपके अंदर प्रेम भावना भी बढ़ सकती है। आपके प्रेम जीवन में स्थिरता लाने के लिए आपको अपने विचारों और भावनाओं को साफ रखना होगा। कम्युनिकेट करें, अपने पार्टनर के साथ खुल के बात करें और अपने संवेदनाओं को समझें। इससे आपके प्रेम जीवन में मिठास बढ़ेगी और आपके रिश्तों में स्थिरता आएगी। अब आगे बढ़ते हैं, चर्चा करते हैं आपके परिवार संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। सूर्य और मंगल की दृष्टि कुंडली के चौथे भाव पर होने के कारण यह आपके घर में तनाव थोड़ा बढ़ा सकता है। आपकी माता के साथ संबंधों में इस महीने तनाव बढ़ सकता है। जनवरी का महीना आपके वैवाहिक जीवन के लिए उतना सकारात्मक समय नहीं है। शनि का बारहवें भाव में होना और सप्तम भाव पर राहु की दृष्टि होने से आपके वैवाहिक जीवन में तनाव बढ़ सकता है। इस समय आप छोटी-छोटी बातों को लेकर तनाव में आ सकते हैं। आपकी व्यवहारिक स्थिति में थोड़ा बदलाव हो सकता है और आप अपने घर के माहौल में भी कुछ उलझन महसूस कर सकते हैं। इसको समझना महत्वपूर्ण है और संवेदनशील बने रहना चाहिए। 14 जनवरी के बाद का समय आपके पिताजी के साथ और आपके बच्चों के साथ तनाव बढ़ने की संभावना बन सकती है। ये समय है जब आपको अपने परिवार के साथ अधिक संवेदनशील रहना होगा, उनके साथ खुल के बात करें और उनकी सुनें। अब आगे बढ़ते हैं, चर्चा करते हैं कि किस रंग के वस्त्र धारण करने से आपको लाभ हो सकता है और किस रंग के वस्त्र आपको नहीं धारण करने हैं। जनवरी के महीने में आप अपने ऑफिस में लाल और नारंगी रंग के वस्त्र ना धारण करें, अन्यथा मानसिक तनाव बढ़ सकता है। इस महीने में आप पीले रंग के वस्त्र धारण कर सकते हैं। 17 जनवरी के बाद आप सफ़ेद वस्त्र भी अपने ऑफिस में पहनकर ना जाएं, आपके लिए उचित रहेगा। आइए आगे बढ़ते हैं, अब चर्चा करते हैं उन महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें जनवरी के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। रविवार को सूर्य पूजा करना शुभ होता है।
जल अर्पित करना, लाल फूल चढ़ाना और आदित्य हृदय स्रोत का पाठ आपको करना है। रविवार को पीपल की पूजा करनी है। सूर्य के नकारात्मक प्रभाव को कम करने में ये मदद करेगा। रविवार को गुड़ का दान करना भी शुभ माना जाता है। इससे सूर्य के सकारात्मक पहलू को भरने में मदद होती है। शनिवार को शनि शांति पूजा आपने करनी है, खास करके तिल के तेल के दिए को जलाना है। शनि के प्रभाव को कम करने में सहायक होगा। इस समय शनिदेव आपकी कुंडली के बारहवें भाव में, इस बात का आपने ध्यान रखना है। शनिवार को काले तिल का दान करना शुभ माना जाता है। इससे शनि को प्रसन्न किया जा सकता है और इसके नकारात्मक प्रभाव को भी कम किया जा सकता है। जिन जातकों का विवाह नहीं हो पा रहा है उन्हें 9 जनवरी और 23 जनवरी को प्रदोष व्रत करना है। इस दिन आप सूर्य उदय होने से पूर्व उठें, स्नान करें, शिव मंदिर जाएं और बैठकर आपने 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप आपने करना है। इस दिन आप शिव चालीसा पढ़ें, छोटी कन्याओं को भोजन खिलाएं, इससे आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। विवाह आदि में जो भी अड़चने आप फेस कर रहे हैं वो आपकी दूर होती दिखाई देंगी। तो ये थे वो महत्वपूर्ण उपाय जिन्हें जनवरी के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। तो ये था Meen lagna के जातकों के लिए जनवरी 2024 कैसा रहेगा। शनिदेव आप सभी लोगों पर अपना आशीर्वाद बनाकर रखें। धन्यवाद।